सो हेलो गाइज, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पे स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को एक बहुत बड़ा गुड न्यूज अपडेट बताने वाले हैं। और दोस्तों ये अपडेट झारखंड के बीएड कैंडिडेटों के लिए है, जो कैंडिडेट बीएड 2021-23 सेशन का अभी कोर्स कर रहे हैं और उनका स्कॉलरशिप का जो फॉर्म है बीएड एकेडमिक ईयर 2021-22 वो अभी तक उनका नहीं भरा है। तो फाइनली दोस्तों आज से उसका फॉर्म भराना स्टार्ट हो गया है। जो भी कैंडिडेट बीएड का कोर्स कर रहे हैं और बेसब्री से वो स्कॉलरशिप का फॉर्म भरने का इंतजार कर रहे थे, तो फाइनली उन सभी कैंडिडेटों के लिए एक बहुत बड़ा गुड न्यूज है। आज से उनका जो स्कॉलरशिप का फॉर्म है वो ओपन कर दिया गया है। आप ekalyan के पोर्टल पर जाकर के और आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, स्कॉलरशिप का फॉर्म को भर सकते हैं। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि जो कैंडिडेट विद इन स्टेट यानी कि झारखंड में ही बीएड कर रहे हैं, झारखंड के ही कॉलेज में बीएड कर रहे हैं, वही कैंडिडेट इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हैं। अगर आप झारखंड से आउट अगर स्टेट में हैं, आउटसाइड स्टेट से हैं, तो आप इस स्कॉलरशिप का लाभ नहीं ले सकते हैं, इस फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। बल्कि दोस्तों वह कैंडिडेट भर सकते हैं जो कैंडिडेट झारखंड के हैं और झारखंड के कॉलेज से ही बीएड कर रहे हैं, उन कैंडिडेटों के लिए ये स्कॉलरशिप निकल करके आया हुआ है। और इनका जो एकेडमिक ईयर है वो इक्कीस बाईस का अभी तक स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं भराया था, तो फाइनली आज से इसका फॉर्म है वो भराना स्टार्ट हो गया है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि किस तरीके से आपको फॉर्म को भरना है और इसका जो फॉर्म भरने का लास्ट डेट क्या है और कब तक आपका कॉलेज वेरिफिकेशन करेगा, कब तक आपका कॉलेज रजिस्ट्रेशन करेगा, सारी डिटेल्स, आपका टाइम टेबल, फुल डिटेल्स आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। उससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑन कर लें, ताकि इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो जब मैं अपने चैनल पर अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने मोबाइल फोन के स्क्रीन पर और दिखाते हैं आप लोगों को कि स्कॉलरशिप का जो टाइम है, जो डेट है बीएड कैंडिडेटों के लिए कब से कब तक इसका फॉर्म भराएगा और कब तक आपका एप्लीकेशन को अप्रूव किया जाएगा, कब तक आपका कॉलेज रजिस्ट्रेशन करेगा, सारी डिटेल्स आप लोगों को टाइम सारणी जो भी आपका है वो आप लोगों को वीडियो में दिखाता हूँ। आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। दोस्तों आप जैसे ही ekalyan के पोर्टल पर विजिट होते हैं, आप ekalyan के पोर्टल पर आते हैं तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर झारखंड ekalyan का पोर्टल देखने को मिलेगा। और यही पोर्टल के नीचे में आप जैसे ही स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लेटेस्ट न्यूज में चल रहा होगा बीएड इंस्टीट्यूट कॉलेज रजिस्ट्रेशन इक्कीस बाईस आर ओपन। यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो भी लेटेस्ट न्यूज होता है वो यहाँ पर पॉपअप में चलते हुए रहता है। और इसके बाद दोस्तों इस तरह से आपको यहाँ पर ekalyan पोर्टल का होम पेज देखने को मिलेगा। इसके बाद आपको लेफ्ट साइड के ऊपर के कॉर्नर में आपको यहाँ पर तीन लाइन देखने को मिलेगा और आप जैसे ही उस तीन लाइन के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से बहुत सारा ऑप्शन आपको खुल करके ओपन हो जाएगा। और मैं यहाँ पर बता दूं आपको सेकेंड ऑप्शन में सर्विस शेड्यूल के ऊपर क्लिक कर देना है और आप जैसे ही उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो फिर से आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और सबसे लास्ट में नीचे में देख सकते हैं यहाँ पर स्टूडेंट इंस्टीट्यूट कॉलेज सर्विस 2021-22 बीएड पोस्ट मैट्रिक न्यू यहाँ पर शो कर रहा होगा न्यू नोटिस। आपको यही लास्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही न्यू नोटिस के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको पेज देखने को मिलेगा और यहाँ पर स्टूडेंट इंस्टीट्यूट कॉलेज सर्विस 2021-22 बीएड पोस्ट मैट्रिक। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं नीचे में apply for within state BEd course academic year 2021-22। यहाँ पर देख सकते हैं जो झारखंड के बीएड कर रहे हैं उनका एकेडमिक ईयर है वो यहाँ पर 21-22 है। और इसके बाद दोस्तों आप जैसे ही नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारा यहाँ पर जितना भी आपका डेट शेड्यूल्ड होगा वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। Serial number, notification, scheduled opening और क्लोजिंग डेट्स। और आपको देख सकते हैं फर्स्ट में यहाँ पर बताया जा रहा है within state BEd institute college registration 2021-22 service, यानी कि दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है जो भी झारखंड के बीएड कॉलेज या इंस्टीट्यूट उसको रजिस्ट्रेशन करने के लिए जो डेट है वो यहाँ पर ओपनिंग डेट ग्यारह दस दो हज़ार तेईस, यानी कि ग्यारह अक्टूबर 2023 से लेकर के सत्ताईस अक्टूबर 2023 तक जो भी आपके कॉलेज होते हैं बीएड कॉलेज हैं वो रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं ekalyan के पोर्टल पर। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सेकेंड नंबर में लिखा हुआ है student registration of post matric BEd 2021-22। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं बताया गया है जो भी बीएड के स्टूडेंट हैं इक्कीस बाईस का वो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उनका रजिस्ट्रेशन करने का जो डेट है वो यहाँ पर 27 अक्टूबर से लेकर के और यहाँ पर 10 नवंबर तक स्टूडेंट अपना ekalyan के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर थर्ड नंबर में बताया गया है student BEd application verification by institute college for academic year 2021-22। दोस्तों यहाँ पर मतलब बताया गया है कि जो भी बीएड के स्टूडेंट हैं जो इस स्कॉलरशिप का फॉर्म भर लेते हैं तो उनका जो एप्लीकेशन है वो कॉलेज के पास जाता है, इंस्टीट्यूट के पास जाता है। तो कॉलेज और इंस्टीट्यूट को वेरिफिकेशन करने का जो डेट है वो यहाँ पर 27 अक्टूबर से लेकर के 17 नवंबर तक यहाँ पर इसका जो डेट है वेरिफिकेशन करने का वो यहाँ पर 17 नवंबर तक लास्ट डेट है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं फोर्थ नंबर में यहाँ पर बताया गया है बीएड इंस्टीट्यूट कॉलेज रजिस्ट्रेशन 2021-22। यहाँ पर जो भी बीएड कॉलेज इंस्टीट्यूट है उसको रजिस्ट्रेशन करने का जो लिंक है वो यहाँ पर दिया हुआ है। आप यहाँ क्लिक here के ऊपर क्लिक करके और कॉलेज रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर साथ ही साथ नीचे में फाइव नंबर में बीएड इंस्टीट्यूट कॉलेज लॉगिन 2021-22 कॉलेज को लॉगिन करने का जो लिंक है वो यहाँ पर दिया हुआ है। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सिक्स नंबर में स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन, जो भी स्टूडेंट लॉगिन करना चाहते हैं इस ekalyan के पोर्टल में तो उनके लिए यहाँ पर अभी कमिंग सून बता रहा है, मतलब यहाँ पर जल्द ही उनका लिंक को एक्टिवेट किया जाएगा। तो यहाँ पर अभी कमिंग सून बता रहा है, कुछ ही देर में यहाँ पर जल्द ही क्लिक here का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद दोस्तों सेवन नंबर में यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट फॉरगेट पासवर्ड, अगर किसी भी स्टूडेंट को पासवर्ड को फॉरगेट करना हो तो उनके लिए भी यहाँ पर क्लिक here का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, उसका भी लिंक को एक्टिवेट कर दिया जाएगा, ओपन कर दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आठ नंबर में बताया गया है post matric application status for academic year 2014-15 to 2021-22। दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि 2014 से लेकर के और 2022 तक जो भी आपका पोस्ट मैट्रिक का एप्लीकेशन स्टेटस है अगर आप उसको चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक here के ऊपर पर क्लिक करके और आप अपना स्टेटस को चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। और दोस्तों यही सब रहा कुछ इस तरीके से ekalyan scholarship का बीएड एकेडमिक ईयर 2021 का डेट शेड्यूल्ड। तो दोस्तों यही रहा फाइनली ekalyan से रिलेटेड बीएड कैंडिडेट के लिए कुछ ये गुड न्यूज। अगर आप बीएड कर रहे हैं, अभी तक आप अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं भरे थे तो फाइनली इसका जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो गया है, भराना स्टार्ट हो गया है।
आप लोग जाइए जल्द से जल्द अपना स्कॉलरशिप का फॉर्म को फिलअप कीजिए। अगर आप अपने से खुद से अपना फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं और आपको फॉर्म नहीं भरना आता है तो इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना करके अपने चैनल पर अपलोड कर रखा हूँ कि किस तरीके से आप अपना स्कॉलरशिप का जो फॉर्म है वो भर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप अभी तक तो उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग जाइए उस वीडियो को देखिए। और इसके बाद आप अपने मोबाइल फोन से या फिर लैपटॉप कंप्यूटर जो भी आपके पास है उससे आप अपने घर बैठे स्कॉलरशिप का फॉर्म भर सकते हैं। तो आशा है कि ये सब जानकारी आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसी तरह का इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर दें। तो मिलते हैं फिर किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Thank you, thanks for this video. तो अभी के लिए बाय बाय।